AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख भी रहे हो कि upsssc lekhpal Bharti Update, तो क्या है अपडेट उसकी चर्चा करेंगे। सुप्रीम कोर्ट case Diary No 51877/2023, वहीं Diary No 11223/2024। अब क्या करें आखिर में? तो सभी को पहली बात तो धैर्य बनाकर काम करें, क्योंकि कोई गेम नहीं है, इसमें बहुत ही धैर्यता से काम लेने की ज़रूरत है। वहीं आप जैसा कि विंध्याचल नंबर वन कहने का मतलब एक समस्या का हल जो है एक अप्रैल को है। दूसरी समस्या सोलर पंप वाले प्रश्न को लेकर है, तो वह पाँच अप्रैल को है। और फाइनल जो है वह कहिए मीन्स जो जिस पर सुनवाई होनी मीन्स स्टे को हटाने के लिए वह आठ अप्रैल को है। तो क्या अर्जेंसी मिल जाएगी, लगना जरूरी है, तो वास्तव में इसके लिए क्या करना चाहिए? होली ना मनाएँ, लेकिन ये जरूर करें। तो क्या करना है, वीडियो को प्लीज़ अंत तक देखेंगे जिससे सारी बातें समझ में आ सके। आप सभी नवचयनित लेखपाल भाई बहन हैं, आप के लिए थोड़ा सा ये कह दीजिए बाधा या कांटा सामने रास्ते में पड़ गया है, जल्दी ही दूर होगा, लेकिन धैर्य से काम लें, हड़बड़ाएं नहीं। क्योंकि आचार संहिता लग चुकी है, इस वजह से कोई ऐसा उग्रता का काम न होने पाए कि जिससे आपके करियर पर असर पड़े। तो चलिए प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखेंगे और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को भी शेयर करें जिससे सभी तक बात पहुंच सके। सबसे पहले तो चलिए एक छोटी सी जो अपडेट है कि इक्यावन आठ सौ सतहत्तर जो Diary No है, ये इक्यावन आठ सौ सतहत्तर अब्लिक दो हज़ार तेईस जो है, यह Shridhar Yadav V S the state of Uttar Pradesh, अभी स्टेटस देख रहे पेंडिंग है और ये सारी चीज़ें यहाँ जो tentatively case may be listed on likely to be listed on आठ अप्रैल 2024, मीन्स एट अप्रैल 2024 को लिस्ट है। अब बिल्कुल यहाँ कोर्ट की तरफ से भी है कि टेंटेटिवली केस में be listed on likely to be listed on 8 April 2024। तो 8 अप्रैल भी बहुत दूर नहीं है, लेकिन जानते हैं कि चूँकि एक महीना आपके लिए बहुत कठिन सा बीता, कठिनाई का वह समय जैसे कांटों का समय था वह दूर हुआ। यह भी 10 दिन की ये छुट्टी भी आपके लिए थोड़ी बाधा तो जरूर है, लेकिन वह भी दूर हो जाएगी। अब करना क्या है उसको भी चर्चा करते हैं। वहीं शशांक जी की जो रिट है सोलर वाले पंप को लेकर, इनका Diary No 11223/2024 pending यहाँ भी दिखा रहा है। और इसको देखिए, इनकी भी टेंटेटिवली केस में भी listed on likely to be listed on 5 April 2024 means 5 अप्रैल 2024 को। शशांक जी हैं ये गगौर पोस्ट फूलपुर प्रयागराज के, इनके द्वारा ये डाली गई रिट है सोलर पंप वाले प्रश्न को लेकर। बहुत से लोग इसमें जुड़े हुए हैं, लेकिन अब चलिए चर्चा करते हैं। पहली बात, आपको क्या करना चाहिए। होली तो जीवन में बारंबार आएगी, लेकिन कैरियर में जो खुशी आई उसके साथ जो थोड़ा सा मिजाज परिवर्तित हो गया है, उसके लिए आपको करना क्या चाहिए। करना ये चाहिए कि आपको ट्विटर कैंपेन छेड़ना चाहिए, जिससे कि आपकी बात जो है कहीं हो या ना हो, हम तो केवल इशारा करेंगे केवल माननीय मुख्यमंत्री जी के पास। अगर यह बात माननीय मुख्यमंत्री के कानों तक रही, क्योंकि राजस्व विभाग या UP triple S C, UP triple S C ने अपना काम कर दिया है, उसने परीक्षा लिया, डीबी कराया, रिजल्ट आउट कर दिया, सौंप दिया राजस्व विभाग को। लेकिन अब अड़चन जो आई हुई है उसको दूर करने का रास्ता केवल और केवल अगर माननीय मुख्यमंत्री जी जरा सा भी एक हनक दिखा दें, सारी केस समाप्त हो जाएगी।
क्योंकि आप लीगल हैं, अनलीगल तो है नहीं। तो एक तो सबसे पहली बात नंबर एक है कि आप होली न मनाकर एक ट्विटर कैंपेन जरूर कल से ही छेड़िए। आपस में आपका तो ग्रुप होगा नवचयनित लेखपाल भाई बहनों का, आप अपने माध्यम से चर्चा करके और ट्विटर कैंपेन चलाएं। ठीक है, राजस्व विभाग को भी ट्वीट करें, यूपी ट्रिपल एस सी को भी ट्वीट करें, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी तक ट्वीट पहुंचे, ये बड़ी बात है। दूसरी चीज, जैसा कि बहुत से साथी ये भी प्लान बना रहे हैं कि जिला मुख्यालय पर जो है 10-20 की संख्या में होर्डिंग लेकर टहलना, तो आचार संहिता लगी हुई है, क्यों इतना बड़ा मजाक अपने आप के साथ नहीं करने की ज़रूरत है। हाँ, एक दो की संख्या में अपनी बातें पहुंचाई जाए। अगर बहुत वो है तो आप कोशिश करिए, आप लीगल हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी के जनता दरबार में मिलने की कोशिश करिए। चाहे नवचयनित लेखपाल भाई में जो एक्टिव हों और चाहे नवचयनित लेखपाल बहनों में। हमारी दृष्टि जो मेरी सलाह है, अगर पसंद आए तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। और यदि माननीय मुख्यमंत्री जी के कानों तक, चूंकि जान रहे हैं कि सारी बातें बाहर बाहर रह जाती हैं, जो एक राज्य का मालिक होता है, हम लोग तो यही सोचते हैं कि नहीं उस तक सारी बातें पहुंच रही हैं। अब आप सोचिए, खुद अपने घर में रहकर आपको कितनी बातें पता होती, क्या अपने नात हित रिश्तेदारों की सभी की बातें आपको एक एक बातें पता है? तो इसलिए ये बात करना गलत है। इसी वजह से मैं कह रहा हूँ, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी का ही आदेश था कि जिसके बल पर यूपी ट्रिपल एस सी में भर्ती बहुत जल्द फाइनल हुई। बहुत बड़ी बात है। यूपी ट्रिपल एस सी का रिकॉर्ड कौन नहीं जानता, आप भी जानते, सब जानता। तो यह बात लेकिन आप वहां तक पहुंचाएं। दूसरी चीज, एक तो ये हो गया, माने पहली बात ट्विटर कैंपेन, दूसरी बात कोशिश करिए माननीय मुख्यमंत्री जी के जनता दरबार में मिलने की कोशिश। दूसरा, तीसरा जो है, आप अर्जेंसी की मांग करिए, जिससे कि अर्जेंसी के लिए जो प्रस्ताव है, यदि वकील साहब ने जो हैं वो चाहेंगे, क्योंकि उन्होंने चाहा नहीं इसलिए नहीं सुनवाई हुई। वो क्या कहेंगे, अगर कोशिश किया होता तो सुनवाई भी हो गई होती, मामला फाइनल हो गया होता। लेकिन जानबूझकर ऐसा तो ऐसा कुछ नहीं। प्रयास करिए आप सभी एकजुट होकर कि अर्जेंसी की मांग करिए। एक तारीख का केवल इंतजार करिए, एक तारीख को सोलर पंप वाला जो है वो क्या कहते हैं विंध्याचल वाला जो ऑर्डर आ जाए, मीन्स हाई कोर्ट के मामले को आप देखिए, सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी जो सोलर पंप की है वो आगे पीछे वही होती रहेगी। और अगर कोई ऑर्डर आ जाता है तो उस पर फिर बाद में, चूंकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर होता है तो स्टे अगर हट जाता है तो नो टेंशन। इसलिए सभी लोग हमारी दृष्टि से आप आज या कल जब भी आप ग्रुप बनाकर कोशिश करें ट्विटर कैंपेन चलाने की। दूसरी बात, माननीय मुख्यमंत्री जी से मुलाकात की। तीसरी बात, अर्जेंसी लगवाने की। और रही ये बातें हाईलाइट करने से, चाहे आप सभी के ग्रुप में हो, जो भी यूट्यूब पर बातें करते हैं कि मेरी हाई कोर्ट टीम, मेरी सुप्रीम कोर्ट टीम, मेरी ये टीम, तो ये क्रिकेट या कोई गेम नहीं है। आप अपने काम को चतुराई से निकालिए, क्योंकि अड़चन डालने वाले बहुत से लोग होते हैं। कब कौन अड़चन कहाँ से बन जाए ये आप जानते हैं। इसलिए अपना काम निकालने का आप प्रयास करें। क्योंकि जो लोग जैसे सोलर पंप के लिए है, आप पूरा वो देख लीजिए डायरी नंबर, तो उसमें बहुत सारे लोग हैं, पैंतीस चालीस लोग, कई लोग जुड़े हुए हैं। आप सोचिए कि सभी ने फाइल किया है कि भाई बहुत फर्क क्या पड़ेगा 1.25 का, लेकिन उससे लिस्ट इधर उधर हो सकती है, मे बी पॉसिबल। तो इस वजह से केवल आप अपनी चालाकी की ओर काम करें कि आप जो है, जो तीन बातें हैं, आपकी बात जो है, अब जैसे अब ये हम नहीं कहेंगे कि आईपीएल में भी जाइए, आईपीएल का टिकट लीजिए, क्या नाम है लखनऊ क्या है वहाँ तीस तारीख को, और उसके बाद होर्डिंग बैनर लेकर बैठिए, उचित नहीं है। थोड़ा सा मेरी समझ से, मेरी समझ से जो उचित है, आप एक पद पर हैं, कोई आपसे वो छीन नहीं सकता।
और उस पद के हिसाब से ट्विटर चला सकते हैं, ट्विटर अभियान चला सकते हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी के जनता दरबार में आप अपना प्रयास करके उनसे मिल सकते हैं। तीसरी बात, आप राजस्व विभाग यूपी ट्रिपल एस सी दबाव देकर आप अर्जेंसी की मांग कर सकते हैं। ये तीन रास्ते सक्षम हैं। अब भाई जिसको पसंद आए तो पसंद आए, नहीं तो कोई बात नहीं। अगर मैंने कुछ गलत बोला हो उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, लेकिन मेरी शुभकामनाएं यही हैं कि आप जल्द ही आपके हाथों में नियुक्त पत्र हो। मैं शुरू से एक ही बात कह रहा हूँ और उसी पर अडिग हूँ। तो कोई अपडेट मिलती है तो पुनः आपके साथ साझा करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, जिससे सभी तक ये बातें पहुंच सके। Okay, thank you.